गुड मॉर्निंग दोस्तों, कैसे हैं आप? तो चलिए आज हम 12 नवंबर को बनने वाले haryana current affair के क्वेश्चनों को रिवीजन कर लेते हैं। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ दोस्तों, अब जब तक सर्दियाँ हैं तब तक हमारा टाइम सुबह पाँच बजे की बजाय छः बजे रहेगा, क्योंकि आपको पता ही है सर्दियों के अंदर जो दिन है वो लेट उगता है, तो आप भी लेट उठते होंगे और जो current affair है वो आप सुबह पाँच बजे की बजाय छः बजे पढ़ सकते हैं। जब गर्मी आएंगी तो उस समय हमारा जो टाइम है वो वापस पाँच बजे का ही हो जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि अगर आपने कोई भी हमारी haryana current affair की वीडियो मिस की है तो आपको वो दोबारा से देखने की जरूरत नहीं है। आप हमारे haryana current affair के क्वेश्चनों को पीडीएफ के रूप में भी पढ़ सकते हैं। एक महीने की पीडीएफ आपको पंद्रह रुपये में, छः महीने की चालीस रुपये में और एक साल की साठ रुपये में मिल जाएगी। लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, आप चाहें तो वहाँ पर जाकर इन्हें डाउनलोड भी कर सकते हैं। अगर आपको डाउनलोड करना नहीं आता है या फिर आपको डाउनलोड करने में कोई प्रॉब्लम हो रही है तो आप स्क्रीन पर दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर हमें मैसेज कर सकते हैं, हम आपको पीडीएफ मैसेज के थ्रू ही सेंड कर देंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो पहला प्रश्न है, हाल ही में अंबाला पुरातत्व विभाग ने प्रशासन को लिखा है कि सतहत्तर साल पुराने कब्रिस्तान के 30 मीटर दायरे में बिना अनुमति निर्माण न होने दें।
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
यह क्रिश्चियन कब्रिस्तान को कब से संरक्षित स्मारक घोषित किया जा चुका है? तो ये किया जा चुका है अक्टूबर उन्नीस सौ पिचानवे से। तो यहाँ पर आप फोटो में भी इस कब्रिस्तान को देख सकते हैं। यहाँ पर ये ग्रीन लाइन है और यहाँ ये रेड लाइन है। कब्रिस्तान की आर्कियोलॉजी एंड म्यूजियम्स विभाग हरियाणा के द्वारा की गई सैटेलाइट्स मैपिंग के अनुसार हरी लाइन 15 मीटर तक है और यहाँ पर जो लाल लाइन है वो 30 मीटर को दर्शाती है, जिसके भीतर किसी भी प्रकार का निर्माण नहीं किया जा सकता है। नीली लाइन के भीतर संरक्षित स्मारक जो ये कब्रिस्तान है ये रखा गया है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं जो लाल लाइन है इसके भीतर काफ़ी सारे मकान और ये यहाँ पर आए हुए हैं। तो यहाँ पर आपको ये स्पष्ट दिख रहे हैं। तो जो यहाँ पर पुरातत्व विभाग है अब इन सब को तोड़ने की तैयारी में जुट गया है। ऐतिहासिक स्मारक व पुरातात्विक स्थल व अवशेष अधिनियम उन्नीस सौ चौंसठ के तहत क्रिश्चियन कब्रिस्तान को अक्टूबर उन्नीस सौ पचानवे में संरक्षित स्मारक घोषित किया जा चुका है। कब्रिस्तान की बाउंड्री वॉल से 15 मीटर तक किसी भी तरह का निर्माण प्रतिबंधित है। इसके अलावा 15 से 30 मीटर तक दायरे तक यदि कोई निर्माण करता है तो इसकी अनुमति आर्कियोलॉजी एंड म्यूजियम विभाग से लेना बहुत ही ज़रूरी है। मगर अंबाला स्थित संरक्षित स्मारक कब्रिस्तान के आसपास धड़ल्ले से निर्माण कार्य हो रहा है। इसके बाद है, हरियाणा रोडवेज ने किस योजना के तहत केवल छात्राओं के लिए 211 विशेष बस चलाई है? तो ये चलाई गई है छात्रा सुरक्षित परिवहन योजना के तहत।
छात्रा परिवहन सुरक्षा योजना का मुख्य उद्देश्य कॉलेज और विश्वविद्यालयों में पढ़ने वाली छात्राओं को राज्य सरकार द्वारा सुरक्षा प्रदान करने के लिए महिला स्पेशल बसों को चलाना है। क्वेश्चन पर आगे चलने से पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं, एक एजपेंट के लिए current affairs बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, इसीलिए Unacademy के top educator Kapil Kathpal sir आपके लिए लेकर आए हैं current affair की FREE classes. रोज़ सुबह शुरू करें अपनी तैयारी current affairs के राउंडअप के साथ। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, क्लिक करें और मिस मत कीजिए current affairs की मास्टर क्लासेज को, वो भी बिल्कुल फ्री में। तो चलिए चलते हैं अपनी वीडियो पर। हरियाणा सरकार अगले 20 वर्षों में गुरुग्राम जैसे कितने नए शहर बसाने का मास्टर प्लान बना रही है? तो ये बना रही है 5 नए शहर स्थापित करने का। हरियाणा अगले 20 वर्षों में शहरों का राज्य बन जाएगा और यहाँ पर हर दूसरा आदमी शहरी होगा। शहरों पर बढ़ते दबाव से निपटने के लिए सरकार ने 5 नए गुरुग्राम जैसे शहर बसाने का मास्टर प्लान तैयार किया है। कुंडली मानेसर पलवर एक्सप्रेस वे के दोनों तरफ 50,000 हेक्टेयर क्षेत्र में विकसित होने वाले ये शहर दुनिया के किसी भी विकसित शहर को टक्कर दे सकेंगे। इस योजना को सिरे चढ़ाने के लिए बाकायदा पंचायत विकास प्राधिकरण का गठन किया गया है, जिसकी कमान खुद मुख्यमंत्री मनोहर लाल ही संभालेंगे। इन शहरों का master plan high resolution area और फोटोग्राफी का इस्तेमाल करके तैयार किया जाएगा, जो इन शहरों के विकास के सभी पहलुओं के लिए मार्गदर्शक दस्तावेज के रूप में काम आएगा। अनुमान है कि वर्ष 2050 तक देश की कुल जनसंख्या का लगभग 50% हिस्सा शहरी क्षेत्रों में रहने लगेगा। हरियाणा के मामले में शहरी आबादी 50% के निशाने को 10 साल पहले ही यानी कि वर्ष 2040 से पहले छू लेगी। ऐसे में राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में आने वाले राज्य के मुख्य शहरी क्षेत्रों में शहरी आबादी में अभूतपूर्व इजाफा देखने को मिलेगा। हरियाणा में एनसीआर के आसपास अधिकतम गैर शहरीकृत क्षेत्र उपलब्ध है, जिसे नए शहरों के रूप में विकसित किया जा सकता है। इसके बाद है, मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने किस शहर को प्रदेश की सबसे खूबसूरत सिटी बनाने का ऐलान किया है? तो ये भी ऐलान किया गया है गुरुग्राम को ही। हरियाणा की आर्थिक राजधानी कहे जाने वाले ग्लोबल सिटी गुरुग्राम को विश्व के मानचित्र पर उभारने के लिए सरकार ने एक और पहल की है। मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने गुरुग्राम को देश का सबसे खूबसूरत सिटी बनाने की घोषणा की है। इस कड़ी में उन्होंने मानेसर में अलग से नया नगर निगम बनाने तथा इस क्षेत्र में न्यू गुरुग्राम शहर विकसित करने का प्रस्ताव तैयार करने के निर्देश अधिकारियों को जारी कर दिए हैं।
इन शहरों में स्मार्ट मापदंडों के अनुरूप जल प्रबंधन, सुरक्षा प्रणाली, सार्वजनिक परिवहन व भवन, सुशासन, ई एजुकेशन, टेलीमेडिसिन जैसी सुविधाएं विकसित करने की आवश्यकता है और इसी के अनुरूप इंफ्रास्ट्रक्चर भी विकसित किए जा रहे हैं। उन्होंने कहा है कि आज लोकार्पित की गई दो महत्वपूर्ण परियोजनाएं भी इसी कड़ी का ही हिस्सा हैं। गुरुग्राम के लोगों को इन दो परियोजनाओं के लिए बधाई देते हुए मनोहर लाल ने कहा है कि यह परियोजनाएं दिवाली के रूप में लोगों के उपहार स्वरूप हैं। उन्होंने कहा है कि गुरुग्राम के लोगों को त्वरित प्रशासनिक सेवाएं उपलब्ध करवाने की दृष्टिगत यहां पर लगभग 180 करोड़ रुपए की लागत से टावर ऑफ जस्टिस का निर्माण भी करवाया जा रहा है। मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने कहा है कि गुरुग्राम व फरीदाबाद के साथ साथ करनाल को भी स्मार्ट सिटी परियोजनाओं में शामिल किया गया है। यहाँ का लोक निर्माण विभाग का विश्राम गृह स्टेट ऑफ आर्ट के नाम से जाना जाता है, जो इस शहर का गौरव भी है। इसके बाद है भिंडावास पक्षी विहार के बाद अब हरियाणा के किस जिले में विदेशी पक्षियों की चहचहाट गूंजने लगी है? तो ये गूंजने लगी है यमुनानगर में। विदेशी पक्षियों में साइबेरिया, चीन और दक्षिणी यूरोप के पक्षी यहाँ पर आ रहे हैं। इन देशों में इन दिनों काफ़ी अधिक ठंड होती है। ठंड से बचने के लिए मैदानी इलाकों की झीलों में ये पक्षी अपने दिन गुजारते हैं। हथनीकुंड बैराज समेत ताजेवाला व आइला आइयावाला के नज़दीक पिछले कई दिन से विदेशी पक्षियों के झुंड दिखाई देने लग रहे हैं। हथनीकुंड बैराज पर विदेशी पक्षियों की चहलकदमी और चहचहाट से नेशनल पार्क की शाल वैली का वातावरण मंत्रमुग्ध कर देने वाला बन गया है। वहीं दुर्लभ पक्षियों को देखने के लिए आसपास के क्षेत्र समेत साथ लगते राज्यों हिमाचल व यूपी और उत्तराखंड के लोग भी यहां पर इन्हें देखने के लिए पहुंच रहे हैं। हथनीकुंड बैराज पर पहुंचने वाले पक्षियों में साइबेरियन सारस, धोबिन चिड़िया, मार्गाबी, pintail, common heron, kingfisher, pennant, woodsand piper, grey गनेर आदि शामिल हैं। इन पक्षियों को इन दिनों बैराज पर पानी में अटखेलियां करते हुए देखा जा सकता है। तो यहाँ पर दोस्तों यमुनानगर का जिक्र हो रहा है, तो यमुनानगर के बारे में और भी बातें हम जान लेते हैं। यमुनानगर के चनेटी गांव में महात्मा बुद्ध का स्तूप भी बना हुआ है। खिजराबाद नामक कस्बे के पास ही पहाड़ी की चोटी पर लाला वाले पीर की छोटी सी मज़ार भी है, जहां पर मेला लगाया जाता है। यमुनानगर का सबसे बड़ा तीर्थ बिलासपुर के समीप कपाल मोचन है, जहां पर गुरु पूर्णिमा के दिन भारी संख्या में श्रद्धालु आते हैं। यमुनानगर के हरनौल नामक गांव के पास पंचतीर्थ धाम नामक प्राचीन तीर्थ है, जहां पर पांडव आए थे। इस जिले में कालेश्वर महादेव, सतकुंभा तीर्थ आदि स्थल स्थित है। सरस्वती नगर मुस्तफ़ाबाद एक पुराना कस्बा है, जहां पर सरस्वती धाम भी स्थित है।
इसके बाद है, मास्क न पहनने पर चालान करने की पावर पुलिस के अलावा अब और किन को दे दी गई है? तो इसका उत्तर जानने से पहले दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे पर ऑल नोटिफिकेशन ज़रूर क्लिक कीजिए ताकि हमारी आने वाली लेटेस्ट वीडियो है वो आपको मिल सके सबसे पहले। तो इसका आंसर है, ये पावर ग्राम सेवक, पटवारी व कानूनगो को भी दे दी गई है। तो ये भी अब आम लोगों के चालान बना सकते हैं। इसके बाद है, हाल ही में हरियाणा डेयरी एसोसिएशन ने फैसला लिया है कि बिना परमिट दूसरे राज्यों में दुधारू गाय भेजी तो एसोसिएशन कितने हज़ार रुपए का जुर्माना लगाएगा? तो ये लगाएगा पचास हज़ार रुपये का जुर्माना। दूसरे प्रदेशों में भेजी जा रही दुधारू गायों के बिना परमिट जाने के कारण उन्हें पकड़ने के मामले अब बढ़ गए हैं। सर्दी के मौसम में गाय तस्करी के मामले से बचने और व्यापारियों के दुधारू गायों को बचाने के लिए अब डेयरी एसोसिएशन ने बड़ा फैसला लिया है। बैठक कर एसोसिएशन के सभी डेयरी व्यापारियों के लिए फैसला जारी कर दिया गया है। अब डेयरी एसोसिएशन से जुड़े सभी करीब 125 व्यापारी जब भी दुधारू गाय को दूसरे राज्य में भेजेंगे तो उसके लिए परमिट जरूरी होगा। वेटरनरी डॉक्टर की ओर से गाय का पूरा नक्शा तैयार करने के बाद एसोसिएशन के प्रधान की ओर से परमिट पर मुहर लगाकर फाइनल जो डिसीजन है वो लिया गया है। इसके बाद ही दुधारू गाय को दूसरे राज्यों में भेजा जा सकेगा। इस नियम की उल्लंघन करने वाले व्यापारी पर भविष्य में एसोसिएशन ने पचास हजार रुपये तक का जुर्माना लगाने का फैसला लिया है। दंड के तौर पर यह राशि डेयरी व्यापारी से लेकर गौशाला में दान दे दी जाएगी। इसके बाद है, हाल ही में आईपीएल का तेरहवां सीजन खत्म हो गया है। इसमें हरियाणा के जींद जिले के टॉप चार गेंदबाजों में किस खिलाड़ी का नाम आया है? तो ये नाम आया है यजुवेंद्र चहल का। इनकी फोटो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये हैं यजुवेंद्र चहल जो कि हरियाणा से हैं। आईपीएल का तेरहवां सीजन खत्म हो गया है। विजेता भले ही मुंबई इंडियंस टीम रही हो, पर हरियाणा ने भी झंडे कम नहीं गाड़े हैं। हमारे महज नौ खिलाड़ी अलग अलग टीमों में थे, पर उम्दा प्रदर्शन के चलते हुए चर्चा में रहे हैं। नीलामी में जिन तीन खिलाड़ियों की सबसे ज़्यादा बोली लगी थी, उनसे तुलना करें तो हरियाणा के कम कीमत वाले खिलाड़ियों का प्रदर्शन काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहा है। यहाँ पर आईपीएल के अंदर हरियाणा के जितने भी खिलाड़ियों ने बेहतर प्रदर्शन किया है उनके बारे में मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ। तो सबसे पहले यजुवेंद्र चहल ही हैं। इन्होंने टॉप चार गेंदबाजों में अपना स्थान बनाया है। जींद के जो ये यजुवेंद्र चहल हैं ये जींद जिले से संबंधित हैं।
आरबीसी के ये सबसे बड़े विकेट टेकर भी रहे हैं। इनका जो प्राइज है वो छः करोड़ रखा गया था। इन्होंने पंद्रह मैच खेले और उनमें से इक्कीस विकेट इन्होंने झटके हैं। सीजन में विकेट लेने में चौथे स्थान पर रहे हैं और इंडियंस गेंदबाजों में दूसरे क्रिकेटर ये रहे हैं। इनका एक विकेट अट्ठाईस पॉइंट सत्तावन लाख रुपए का पड़ा है। इसके बाद अब हम बात कर लेते हैं नवदीप सैनी की। तो ये इस सीजन के अंदर सबसे तेज गेंदबाजी करने वाले खिलाड़ी रहे हैं और इनका संबंध करनाल से है। करनाल के रहने वाले हैं नवदीप सैनी। आरबीसी में इन्हें तीन करोड़ रुपए में खरीदा गया था। इन्होंने भारतीय गेंदबाजों में सबसे तेज एक सौ उनचास पॉइंट तीन किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड वाली गेंद भी डाली है। इन्होंने कुल तेरह मैच खेले और इन जिनमें से इन्होंने छः विकेट लिए हैं। तीन पारियों के अंदर इन्होंने सत्ताईस रन बनाए हैं। इनका एक विकेट पचास लाख रुपए का पड़ा है। इसके बाद है तेवतिया। तेवतिया फरीदाबाद के रहने वाले हैं। इन्होंने दो सौ पचपन रन बनाए हैं और कुल दस विकेट लिए हैं। पंजाब के खिलाफ एक ओवर में पांच छक्के मारकर राजस्थान को इन्होंने जीत भी दिलाई है। इन्होंने कुल चौदह मैच खेले और दस विकेट लिए। ग्यारह पारियों में इन्होंने दो सौ पचपन रन बनाए हैं। एक रन एक पॉइंट सत्रह लाख रुपए में पड़ा है और एक विकेट तीस लाख रुपए में पड़ा है। इसके बाद है दीपक हुड्डा। दीपक हुड्डा इस आईपीएल के अंदर काफ़ी किफ़ायती खिलाड़ी साबित हुए। रोहतक के रहने वाले दीपक हुड्डा पंजाब से अंतिम सात मैच इन्होंने खेले। पचास लाख रुपए की इनकी कीमत थी। पांच पारियों में इन्होंने एक सौ एक रन बनाए थे। इनका एक रन केवल उनचास हज़ार पाँच सौ चार रुपये का पड़ा। चार पारियों में नोट आउट रहे। बल्लेबाजी जो औसतन है वो सबसे बेहतर एक सौ एक पर रही है। इसके बाद है शहजाद अहमद। इनका जन्म मेवात में हुआ है और आरसीबी, आरसीबी में इन्होंने दो मैच खेले हैं। इनका बेस्ट प्राइज बीस लाख रुपए था और इन्होंने दो विकेट चटके हैं। इनका एक विकेट बीस लाख रुपए का पड़ा है। इसके बाद है हर्षल पटेल। हर्षद पटेल का जन्म गुजरात में हुआ था, लेकिन ये हरियाणा की तरफ से खेलते हैं। दिल्ली ने बीस लाख रुपए में इन्हें खरीदा था। इन्होंने कुल पाँच मैच खेले हैं और तीन विकेट हासिल किए हैं। एक विकेट इनका छः पॉइंट छियासठ लाख रुपए का पड़ा है। इसके बाद है अमित मिश्रा। अमित मिश्रा हरियाणा की रणजी टीम के कप्तान रहे हैं। अमित मिश्रा को दिल्ली ने चार करोड़ रुपए में खरीदा था। इन्होंने कुल तीन मैच खेले थे और तीन विकेट हासिल किए थे। अस्सी प्रतिशत से कम यहाँ पर इन्होंने जो खेल है वो खेला है। इसके बाद है जयंत यादव। जयंत यादव दिल्ली से हैं। हरियाणा से रणजी प्राइज पचास लाख रुपए था।
मुंबई से तीन मैच इन्होंने खेले थे और एक विकेट लिया था। इसके बाद है मोहित शर्मा। मोहित शर्मा दिल्ली की टीम में थे और ये हरियाणा से ही संबंधित है। एक ही मैच इनके द्वारा खेला गया था। इनका प्राइस पचास लाख रुपए था और इस एक मैच में भी केवल एक ही विकेट ये ले पाए थे। तो चलिए अब हम देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर नौ। परिवहन मंत्री मूलचंद शर्मा ने हरियाणा रोडवेज बस में स्टाफ के लिए एक नंबर सीट रिजर्व की है, जबकि कंडक्टर के लिए कौन सी सीट निर्धारित की गई है? तो ये निर्धारित की गई है बावन नंबर सीट, यानी कि अब कंडक्टर जो बस का ड्राइवर है उसके पास नहीं बैठेगा, बल्कि बस के अंदर जो सबसे लास्ट सीट होती है वहाँ पर जाकर बैठेगा। तो ये एक अच्छी बात है अब, क्योंकि आगे की सवारियों का ध्यान तो जो बस का ड्राइवर है वो रख सकता है और पीछे की सवारियों का ध्यान कोई नहीं रखता था, तो अब कंडक्टर की जगह पीछे कर दी गई है, तो पीछे की सवारियों का ध्यान भी कंडक्टर रख सकता है। इसके बाद है, हाल ही में एमडीयू यूनिवर्सिटी के किस प्रोफेसर को विश्व के दो श्रेष्ठ फीसदी वैज्ञानिकों की सूची में शामिल किया गया है? तो ये हैं सी एस पुंडीर। इनकी फ़ोटो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। महर्षि दयानंद विश्वविद्यालय के जीव विज्ञान संकाय के प्रोफेसर पुंडीर को विश्व भर के वैज्ञानिकों की लिस्ट में स्थान मिला है। महर्षि दयानंद विश्वविद्यालय की जीव विज्ञान संकाय के professor emeritus doctor Chandrashekhar Pundir USA के स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी साइंटिस्ट की वैश्विक उत्कृष्ट वैज्ञानिक सूची में चयनित हुए हैं। विश्व के श्रेष्ठ दो फीसद वैज्ञानिकों में प्रतिष्ठित जैव वैज्ञानिक प्रोफेसर सी एस पुंडीर ने अपना स्थान पाया है। वर्ष उन्नीस सौ चौरासी में प्रोफेसर पुंडीर का पहला वैज्ञानिक शोध पत्र प्रकाशित हुआ था। अब तक उनके दो सौ उनचास, दो सौ उनचास शोध पत्र शीर्ष वैज्ञानिक पत्रिकाओं या फिर जर्नल्स में प्रकाशित हो चुके हैं। वर्ष 2020 में अब तक 20 शोध पत्र प्रकाशित किए जा चुके हैं। Professor Pundir biosensor, biosensing technology और एंजाइम टेक्नोलॉजी क्षेत्र में शोध कार्य कर रहे हैं। वह अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी से दिसंबर 2019 तक एमडीयू में कार्यरत रहे हैं। हाल ही में आईपीएल का तेरहवां सीजन खत्म हो गया है। इसमें हरियाणा के जींद जिले के टॉप चार गेंदबाजों में किस खिलाड़ी का नाम आया है? तो ये आया है यजुवेंद्र चहल का नाम। मास्क न पहनने पर चालान करने की पावर पुलिस के अलावा अब और किनको मिल गई है? तो ये मिल गई है ग्राम सेवक, पटवारी और कानूनगो को भी। परिवहन मंत्री मूलचंद शर्मा ने हरियाणा रोडवेज बस में स्टाफ के लिए एक नंबर सीट रिजर्व की है, जबकि कंडक्टर के लिए कौन सी सीट निर्धारित की गई है?
तो ये निर्धारित की गई है बावन नंबर सीट। हरियाणा सरकार अगले 20 वर्षों में गुरुग्राम जैसे कितने नए शहर बसाने का मास्टर प्लान बना रही है? तो ये बना रही है पाँच नए शहर बसाने का प्लान। मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने किस शहर को प्रदेश की सबसे खूबसूरत सिटी बनाने का ऐलान किया है? तो ये क्या है? गुरुग्राम को। पेंडावास पक्षी विहार के बाद अब हरियाणा के किस जिले में विदेशी पक्षियों की चहचहाट गूंजने लगी है? तो ये गूंजने लगी है यमुनानगर में। हरियाणा रोडवेज के किस योजना के तहत केवल छात्राओं के लिए 211 विशेष बस चलाई गई हैं? तो ये चलाई गई हैं छात्रा सुरक्षित परिवहन योजना के तहत। हाल ही में हरियाणा डेयरी एसोसिएशन ने फैसला लिया है कि बिना परमिट दूसरे राज्यों में दुधारू गायें भेजी तो एसोसिएशन कितने हजार रुपए जुर्माना लगाएगी? तो ये लगाएगी पचास हजार रुपये। हाल ही में अंबाला पुरातत्व विभाग ने प्रशासन को लिखा है कि सतहत्तर साल पुराने कब्रिस्तान के 30 मीटर दायरे में बिना अनुमति निर्माण न होने दें। इस क्रिश्चियन कब्रिस्तान को कब से संरक्षित स्मारक घोषित किया जा चुका है? तो ये किया जा चुका है अक्टूबर सन उन्नीस सौ पचानवे से। हाल ही में एमडी यूनिवर्सिटी के किस प्रोफेसर को विश्व के श्रेष्ठ दो फीसद वैज्ञानिकों की सूची में शामिल किया गया है? तो ये शामिल किया गया है सी एस पुंडेर को। तो यहाँ पर हमारा रिवीजन टेस्ट भी खत्म होता है। अब हम देख लेते हैं कल का क्वेश्चंस। कल हमने आपसे पूछा था कि जल शक्ति मंत्रालय ने हरियाणा के किस जिले को ओडीएफ प्लस में देश के टॉप टेन जिलों में चुना है। तो काफ़ी सारे स्टूडेंट ने इसका सही आंसर दिया था, लेकिन जिन्हें नहीं मालूम है उन्हें बता दूं कि इसका राइट आंसर है रेवाड़ी को चुना है। जल शक्ति मंत्रालय ने प्रधानमंत्री अवार्ड के लिए इसी गांव की बदौलत जिला शॉर्ट लिस्ट हुआ है। गौरव की बात यह है कि पंचायत की तरफ से किए गए कार्यों की बदौलत रेवाड़ी जिला को जल शक्ति मंत्रालय ने ODF open defecations free plus में देश के टॉप टेन जिलों में चुना है। गांव को पहले या द्वितीय पुरस्कार के लिए चुना जाता है तो 2 अक्टूबर को पीएम के हाथों सम्मान मिल सकता है। स्वच्छ भारत अभियान के तहत गांव को वर्ष 2017 में खुले में शौच से मुक्त घोषित किया गया था। तो चलिए दोस्तों, अब हम देख लेते हैं आज का क्वेश्चंस। रोहतक के बाद प्रदेश का दूसरा ऐसा कौन सा जिला होगा जहां पर रेलवे एलिवेटेड ट्रैक्स का निर्माण किया जाएगा?
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
तो यहाँ पर चार ऑप्शन है, रेवाड़ी, फतेहाबाद, कुरुक्षेत्र या फिर कैथल। तो दोस्तों आपको इसका जवाब हमें कमेंट बॉक्स में बताना है। कल की वीडियो में आपको इसका जवाब मिल जाएगा। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक जरूर कीजिएगा और दोस्तों अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए कल मिलेंगे ऐसी एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।